हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम एक बेकार पड़े हुए आटे बैग से और एक पुरानी बेडशीट से एक बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनाइज़र बनाने जा रहे हैं, जिसमें आप अपने ढेर सारे कपड़े स्टोर करके रख सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि इस ऑर्गेनाइज़र को हम बिना अस्तर, बिना जिप, बिना फोम के बनाने जा रहे हैं। तो ये वीडियो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है, तो इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए, आटे बैग से मैंने इसके यहाँ पे दो पीसेस कट कर लिए हैं। आप चाहे इसकी जगह राइस बैग का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसकी मैं अब आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। तो इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे रखी है फोर्टीन इंच और लंबाई मैंने यहाँ पे ली है इसकी ट्वेंटी टू इंच। तो total twenty two into fourteen inch के हमारे पास यहाँ पे दो पीसेस हो गए हैं। और इसी के साथ आटे बैग से मैंने एक और पीस कट किया है इसकी फ्लैप के लिए। तो फ्लैप की आपको मेज़रमेंट बता देती हूँ। तो टोटल इसकी जो मेज़रमेंट मैंने रखी है ट्वेल्व इंटू थर्टीन इंच इसकी फ्लैप की मेज़रमेंट रखी है। और यहीं पे मैंने बेडशीट से इसके दो पीसेस कट कर लिए हैं। Twenty two into fourteen inch के मैंने बेडशीट से दो पीसेस कट किए हैं। और अब हमने आटे बैग से जो पीसेस कट किया है उसका एक पीस हमने लेना है, प्रिंटेड साइड ऊपर की तरफ रहेगी और बेडशीट को हमने सीधा करके इसके ऊपर रखना है और इसके चारों तरफ से हमने सिलाई लगा देनी है। और सेम इसी तरीके से हमने आटे बैग के दूसरे पीस में भी इसी तरीके से चारों तरफ से सिलाई लगा देनी है। और सेम इसी तरीके से जो फ्लैप का पीस हमने कट किया है आटे बैग से, इसमें भी हमने बेडशीट को सीधा करके रखना है और इसमें भी हम चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसके तीनों पीसेस में इसमें सिलाई लगा दी है। और अब हमने यहाँ पे एक काम करना है जिससे आपको बाद में ना ही इसमें कोई पाइपिंग लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही कोई लाइनिंग लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। आपने सिंपल सा इसमें करना क्या है कि इस पीसेस को, एक पीस को लेना है आपने, इसको अंदर की तरफ से आपने फोल्ड करना है और इसमें आपने सिलाई लगा देनी है। चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड करते हुए आपने इसमें सिलाई लगा देनी है। सेम इसी तरीके से तीनों पीसेस में आपने अंदर की तरफ से पार्ट को फोल्ड करना है और इसमें चारों तरफ से आपने सिलाई लगा देनी है। तो बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, इससे आपको बाद में कोई झंझट नहीं रहेगी इसमें पाइपिंग लगाने की। तो चलिए फिर मैं बताती हूँ कि किस तरीके से इसको सिलना है। सिंपल सा दोस्तों, आपने बस इस कपड़े को अंदर की तरफ से फोल्ड करना है और इसमें आपने सिलाई लगाते जानी है। बहुत ही आसानी से ये सिल जाता है, इसमें कोई भी आपको परेशानी नहीं आएगी। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीनों पीसेस में इसको अंदर की तरफ से मोड़ते हुए तीनों पीसेस में इसमें सिलाई लगा दी है। और अब हमने एक पीस को लेना है, इसको बराबर में हमने फोल्ड करना है और इसमें यहाँ पे हम चौक से एक निशान लगा देंगे बीचों बीच।
और सेम इसी तरीके से जो हमने फ्लैप बना के तैयार किया है, इसको भी हम सेम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके भी हम बीचों बीच इसमें निशान लगा देंगे। और इसके बाद दोनों पीसेस में जहाँ पे हमने निशान लगाया है, दोनों निशानों को मिलाते हुए यहाँ पे हम इसमें सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और यहाँ पे हमारा जो फ्लैप है इसमें अटैच हो चुका है। अब हमने जो दूसरा पीस तैयार करके रखा हुआ है, इसको हमने ऊपर रखना है। इसके सीधी साइड अंदर की तरफ रहेगी और तीनों तरफ से हमने इसमें सिलाई लगा देनी है। देखिए तीनों तरफ से इसमें सिलाई लगा दी है, एक पार्ट यहाँ पे खुला हुआ है। और अब हमने कॉर्नर से नीचे की तरफ से फोर इंटू फोर इंच का यहाँ पे मार्क लगाना है। दोनों तरफ से हम फोर इंटू फोर इंच का यहाँ पे निशान लगा देंगे। तो दूसरी तरफ से भी मैं यहाँ पे निशान लगा देती हूँ फोर इंटू फोर इंच का। और इसके बाद हम इसको यहाँ पे कट कर लेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये जो वीडियो है आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दोनों तरफ से इसको कट कर लिया है और अब हमने यहाँ पे एक पार्ट को इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पे हम इसमें सिलाई लगा देंगे। सेम दूसरी तरफ से भी हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई यहाँ पे देखिए मैंने दोनों तरफ से लगा दी है और अब हमने यहाँ पे एक कपड़े की पट्टी लेनी है बेडशीट से कटी हुई और दोनों कॉर्नर पे हमने सेम तरीके से यहाँ पे कपड़े की पट्टी रखनी है, इसमें पाइपिंग अटैच करनी है और यहाँ पे इससे अच्छी सी फिनिशिंग आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ से मैंने यहाँ पे पाइपिंग अटैच कर दी है और अब हम इसको सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसको हमने सीधा कर लिया है और अब हमने हर कॉर्नर को यहाँ पे इस तरीके से पकड़ते हुए यहाँ पे हम किनारे किनारे इसमें टॉप स्टिच लगा देंगे। टॉप स्टिच लगाने से जो हमारा ऑर्गेनाइज़र है ये थोड़ा सा स्टिफ रहेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैंने चारों तरफ से इसमें टॉप स्टिच लगा दी है और इसी के साथ अब हमने यहाँ पे एक और काम करना है, हम इसमें यहाँ पे अटैच करने वाले हैं हैंडल्स। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हैंडल्स मैंने पहले ही तैयार कर लिए हैं और इसकी जो लंबाई है मैं आपको बता देती हूँ, इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे 14 इंच रखी हुई है। तो दोनों हैंडल्स यहाँ पे 14 इंच के मैंने तैयार कर लिए हैं और अब इसको किस तरीके से हमने हैंडल को इसमें अटैच करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो हैंडल को यहाँ पे हमने साइड में अटैच करना है, दोनों तरफ से आपने 1.5 इंच का मार्जिन देना है और हैंडल को इस तरीके से रखते हुए इसके चारों तरफ से हमने सिलाई लगा देनी है और सेम इसी तरीके से दूसरे हैंडल को भी हमने यहाँ पे अटैच कर देना है। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ से हमारे जो हैंडल है इसमें अटैच हो चुके हैं और यहाँ पे हमारा जो ऑर्गेनाइज़र है बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। और इस ऑर्गेनाइज़र के अंदर अगर आप चाहते हैं तो इसके अंदर कार्डबोर्ड भी आप लगा सकते हैं। और इस ऑर्गेनाइज़र को दोस्तों मैंने बिना लाइनिंग के बनाया है, अगर आप इसके अंदर लाइनिंग लगाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर लाइनिंग लगा के भी इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इसके अंदर मैंने एक एग्जामिनेशन कार्डबोर्ड डाल दिया है। इससे जो हमारा ऑर्गेनाइज़र है बिल्कुल स्टिफ रहेगा, बिल्कुल भी इधर उधर मुड़ेगा नहीं। तो यहाँ पे देखिए हमारा एक बहुत ही सुंदर सा ऑर्गेनाइज़र बनके तैयार हो चुका है जिसमें आप अपने ढेरों कपड़े रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अब मैं इसमें आपको कपड़े रख के भी दिखा देती हूँ।
तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप अपने बहुत सारे इसमें कपड़े ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। जैसे अब गर्मियाँ जा रही हैं, ठंडियाँ आ रही हैं, तो इसमें आप अपने सारे गर्मियों के कपड़े इसमें अरेंज करके रख सकते हैं। और इस ऑर्गेनाइज़र में आप अपने ब्लैंकेट भी रख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए कितने सारे इसमें ढेर सारे कपड़े आ गए हैं और इसको मैंने सिर्फ कपड़े के तीन पीसेस से कट करके बनाया है। बहुत ही बढ़िया हमारा ये ऑर्गेनाइज़र बना है। इसको आप अपने वार्डरोब में भी रख सकते हैं, चाहे तो आप इसको अपने दीवान के अंदर भी रख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने कितने सारे इसमें अपने सूट रखे हुए हैं। और ख़ास बात यह है कि हमने इसको बिना ज़िप के बनाया है, ज़िप लगाने का भी कोई झंझट नहीं है। अगर आप चाहें तो आगे इसमें वेलक्रो लगा सकते हैं। इस ऑर्गेनाइज़र को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आटे बैग और एक पुरानी बेडशीट का यूज़ किया है। अगर आपके घर में भी पुरानी बेडशीट पड़ी हुई है, पर्दे हैं या साड़ी है, तो उनसे भी आप इस ऑर्गेनाइज़र को बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का ये आइडिया आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप मेरे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर दोस्तों, अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक ले take care and bye bye.